आज हम सीखेंगे कि इंसानी जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों को English में क्या कहते हैं। सर को हेड, सर के बालों को हेयर कहते हैं। कान ईयर, आँख को आई कहते हैं, आई। भवें आईब्राउ, पलकों को आईलिड कहते हैं, आईलिड। आँख का सफ़ेद हिस्सा वाइट कहलाता है, वाइट। पलकें आई लैश, पलकों के जो बाल होते हैं उन्हें आई लैश कहते हैं। आँख का रंगीन हिस्सा आइरिस कहलाता है। पुतली को प्यूपल कहते हैं, प्यूपल। आंसू वाली नाली को टीयर डक्ट, यहाँ से आंसू निकलते हैं। गर्दन नेक, कनपटी टेम्पल, पेशानी फोरहेड और नाक का ऊपर वाला हिस्सा ब्रिज ऑफ द नोज कहलाता है। नाक को नोज, नथने नास्ट्रिल्स, गालों को चीक कहते हैं। मुंह को माउथ, होंठ को लिप, मसूड़ों को गम कहते हैं, मसूड़े गम। ज़ुबान टंग, दांत टूथ और ठोड़ी को चिन कहते हैं। कंधा शोल्डर, बाजू आर्म, बगल को आर्म पिट कहते हैं। कोहनी को एल्बो कहते हैं। बाजू का अगला हिस्सा फोर आर्म कहलाता है। सीना चेस्ट, मैदे को स्टमक कहते हैं, स्टमक। नाफ को नेवल कहते हैं, नेवल। कमर को वेस्ट कहते हैं। हाथ हैंड, हथेली को पाम और कलाई को रिस्ट कहते हैं। अंगूठा थंब, शहादत वाली उंगली इंडेक्स फिंगर, पहली उंगली को फर्स्ट फिंगर कहते हैं। दरमियानी उंगली मिडल फिंगर, छोटी उंगली को लिटिल फिंगर कहते हैं। अंगूठी वाली उंगली रिंग फिंगर कहलाती है।
उंगली का जोड़ नकल कहलाता है। उंगली का नाखून फिंगर नेल कहलाता है, फिंगर नेल। पीछे कमर को बैक कहते हैं। कोल्हे को हिप कहते हैं। रान को थाई और टांग को लेग कहते हैं। घुटना नी कहलाता है। पिंडली को शिन कहते हैं, शिन। पाँव की एड़ी को हील कहते हैं, हील। पाँव का मेहराब आर्च ऑफ द फुट कहलाता है। टखना एंकल कहलाता है। पैर के अंगूठे का नाखून टो नेल कहलाता है। पाँव का अंगूठा बिग टो। पाँव का तलवा सोल कहलाता है।
Thanks for watching my video on dailylearningenglish.